हम फौजी इस देश की धड़कन हैं।
किसी ने बड़े कमाल की बात कही है मेरे दोस्त कि जिस मेहनत से तू आज भाग रहा है, कि जिस मेहनत से तू आज भाग रहा है वही कल तुझे सफलता दिलाएगी। झोंक दे खुद को इस आग में, यही आग तुझे हीरा बनाएगी, यही आग तुझे हीरा बनाएगी। नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Army Study पर। आपके साथ आपका दोस्त बिज भाई लेकर आप सभी के लिए एक बार फिर वो कंटेंट जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पेन और कॉपी मेरे दोस्त साथ लेकर बैठना, क्वेश्चन आपको एक से बढ़कर एक देखने को मिलेगा। आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप चाहे किसी भी ट्रेड से हैं, जीडी, टीडीएन, टेक्निकल, सीएल के, एसकेटी, आप सभी ट्रेड के लिए मेरे दोस्त आज के सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। इस सेशन के अंदर हम आपको सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस करवाएंगे पंद्रह। इन पंद्रह से मेरे दोस्त आपके हम साठ क्वेश्चंस तैयार करवा देंगे। इस तीस नंबर के मैटर पे दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप मेरे दोस्त इन पंद्रह में से बारह का बिल्कुल सही और सटीक ईमानदारी के साथ अगर आप जवाब देते हैं तो बेझिझक मेरे दोस्त आप तैयारी करते रहिए, सफलता आपको सुनिश्चित मिलेगी। हम ज्यादा बातें ना करते दोस्तों फाइनली अपने सेशन की तरफ बढ़ते हैं। एक बार पुनः सभी नौजवानों को मेरा नमस्कार, जय हिंद। जिसने लाइक नहीं किया है, तैयारी करता है भारतीय सेना की, तो बेझिझक आप सेशन को लाइक कीजिए और इसी जोश और जुनून के साथ मेरे दोस्त आप पढ़ते रहिए। आपका जो सपना है भारतीय सेना में जाने का वो इस बार मेरे दोस्त ही पूरा होगा। तो फाइनली दोस्तों हम बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के। फर्स्ट क्वेश्चन मेरे दोस्तों आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्ती, भारत के प्रथम रक्षा मंत्री कौन थे? ये आप सभी को बताना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। राजनाथ सिंह, सरदार बलदेव सिंह, सरदार वल्लभ भाई पटेल, डॉक्टर बी आर अंबेडकर, ये आप सभी को बताना है। क्वेश्चन बहुत ही शानदार है मेरे दोस्त, बिल्कुल इसका right answer Sardar Baldev Singh, option B जो दोस्त बता रहे हैं सरदार बलदेव सिंह, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। बहुत अच्छा, ध्यान रखना, भारत के प्रथम रक्षा मंत्री थे सरदार बलदेव सिंह। अगर हम बात करें कि भारत के वर्तमान में रक्षा मंत्री कौन है, तो मेरे दोस्त वर्तमान में रक्षा मंत्री है राजनाथ सिंह, ये आपको ध्यान रखना है। आपके एग्जाम के अंदर मेरे दोस्त क्वेश्चन आता है प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे, तब मेरे दोस्त आपको सरदार वल्लभ भाई पटेल करके आना है, ये मेरे दोस्त आपको ध्यान रखना है। प्रथम कानून मंत्री मेरे दोस्त डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे, ये आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? यह आप सभी को बताना है। ग्रीनलैंड, माजुली, उमानंद या बिशप रॉक, ये बताइए। क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप आपको बताना है, ध्यान रखना नदी द्वीप बताना है।
बिल्कुल माजुली, माजुली ऑप्शन बी जो दोस्त बता रहे हैं माजुली, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं, बहुत अच्छा। अब ध्यान लगा के सुनिए, आपके एग्जाम में अभी जो पीछे एग्जाम हुआ था उसके एग्जाम में भी क्वेश्चन आया था और आपके एग्जाम में मेरे दोस्त क्वेश्चन आएगा, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, तब मेरे दोस्त आपको ग्रीनलैंड करके आना है, ये मेरे दोस्त आपको ध्यान रखना है। और सबसे छोटा नदी द्वीप की अगर हम बात करें तो मेरे दोस्त सबसे छोटा नदी द्वीप है उमानंद, ये आपको ध्यान रखना है। और सबसे छोटा द्वीप की अगर हम बात करें तो वो है मेरे दोस्त बिशप रॉक, ये आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है भारत व पाकिस्तान के मध्य शिमला कब हुआ था, यह आप सभी को बताना है। शिमला समझौता कब हुआ था भारत और पाक के मध्य? उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ बहत्तर। ये बताइए, क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। बिल्कुल ऑप्शन सी उन्नीस सौ बहत्तर जो बता रहे हैं, उन्नीस सौ बहत्तर वो बिल्कुल सही बता रहे हैं, बहुत अच्छा। मेरे दोस्त पंचशील समझौता हुआ था उन्नीस सौ चौवन के अंदर, ताशकंद समझौता हुआ था मेरे दोस्त उन्नीस सौ छियासठ के अंदर। अब देखिए मेरे दोस्त, हम आपको इनके बारे में थोड़ी हम डिटेल से आपको बताते हैं, ध्यान लगा के देखिए। पंचशील समझौता है ये मेरे दोस्त भारत और चाइना के मध्य, ध्यान रखना, अप्रैल उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। उस समय भारत के प्रधानमंत्री मेरे दोस्त पंडित जवाहरलाल नेहरू और आप देख सकते हो चीन के राष्ट्रपति कौन थे। मेरे दोस्त ताशकंद समझौता के बारे में हम आपको बताते हैं। ताशकंद समझौता भारत और पाक के मध्य उन्नीस सौ छियासठ में हुआ था, ध्यान रखना। वर्तमान उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद में हुआ था। इस समझौते के समय भारत के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री वह मेरे दोस्त पाकिस्तान के प्रधानमंत्री जनरल अयूब खान थे। इस समझौते के उपरांत मेरे दोस्त भारत के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री का ताशकंद में ही मेरे दोस्त निधन हो गया था, ये आपको ध्यान रखना है। शिमला समझौते की अगर मेरे दोस्त हम बात करें तो शिमला समझौता मेरे दोस्त भारत और पाकिस्तान के मध्य उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। शिमला समझौता के समय भारत के प्रधानमंत्री आयरन लेडी के नाम से मशहूर इंदिरा गांधी थी, वह पाकिस्तान के राष्ट्रपति जुल्फिकार अली भुट्टो थे। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है बाबर का मकबरा कहाँ स्थित है? काबुल, दिल्ली, सिकंदरा या लाहौर? ये बताइए बाबर का मकबरा आप सभी को बताना है। क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। बिल्कुल काबुल, ऑप्शन ए जो दोस्त बता रहे काबुल, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं, बहुत अच्छा। मेरे दोस्त हुमायूं का मकबरा है मेरे दोस्त दिल्ली के अंदर, अकबर का मकबरा है मेरे दोस्त सिकंदरा के अंदर, और लाहौर ध्यान रखना जहांगीर का मकबरा है लाहौर के अंदर। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? साहित्य, विज्ञान, सिनेमा या पत्रकारिता? ये बताइए पुलित्जर पुरस्कार आप सभी को बताना है। बिल्कुल पत्रकारिता, ऑप्शन डी जो दोस्त बता रहे हैं पत्रकारिता, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं, बहुत अच्छा। ध्यान रखना, ज्ञानपीठ पुरस्कार मेरे दोस्त साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, भटनागर पुरस्कार मेरे दोस्त विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है और दादा साहिब फाल्के पुरस्कार मेरे दोस्त सिनेमा के क्षेत्र में दिया जाता है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है बनिहाल दर्रा कहां पर स्थित है? जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, सिक्किम या हिमाचल प्रदेश? ये बताइए बनिहाल दर्रा आप सभी को बताना है। बिल्कुल ऑप्शन ए इज राइट होगा, जम्मू कश्मीर में स्थित है मेरे दोस्त बनिहाल दर्रा, ठीक है। लिपुलेख दर्रा है मेरे दोस्त उत्तराखंड में स्थित, नाथुला दर्रा है मेरे दोस्त सिक्किम में और शिपकला दर्रा है हिमाचल प्रदेश में। अब देखिए मेरे दोस्त, हम आपको जम्मू कश्मीर के बारे में थोड़ा डिटेल से बताते हैं। जम्मू कश्मीर ध्यान रखना 31 अक्टूबर 2019 को केंद्र शासित प्रदेश बना था। अनुच्छेद 370 हटाने के बाद यहाँ की राजधानी श्रीनगर, उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? असम, भरतपुर, गुजरात या उत्तर प्रदेश? ये बताइए, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। बिल्कुल काजीरंगा ऑप्शन ए जो दोस्त बता रहे असम, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। और, और मेरे दोस्त ध्यान रखना, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है, ये भी आप ध्यान रखना, ठीक है दोस्तों। गाना पक्षी अभ्यारण्य है, ये हमारे दोस्त भरतपुर में है। गिर राष्ट्रीय उद्यान है गुजरात में और दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है मेरे दोस्त उत्तर प्रदेश में। हमारे दोस्त हम आपको असम के बारे में थोड़ा डिटेल से बताते हैं। देखिए असम की राजधानी है मेरे दोस्त दिसपुर, यहाँ के मुख्यमंत्री है सर्वानंद सोनोवाल, राज्यपाल है जगदीश मुखी, ये आपको मेरे दोस्त ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है ईरान की राजधानी है बगदाद, तेहरान, बैरूत या काहिरा। ये बताइए ईरान की कैपिटल आप सभी को बताना है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। बिल्कुल ईरान की राजधानी तेहरान, ऑप्शन बी जो दोस्त बता रहे हैं तेहरान, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं, बहुत अच्छा। इराक की राजधानी है मेरे दोस्त बगदाद, लेबनान की राजधानी है बैरूत और मिस्र की राजधानी है काहिरा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है? औरंगाबाद, अहमदाबाद, आगरा या श्रीनगर? बीबी का मकबरा आप सभी को बताना है। बिल्कुल औरंगाबाद, महाराष्ट्र, ऑप्शन ए दो दोस्त बता रहे हैं, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं, बहुत अच्छा। साबरमती आश्रम है मेरे दोस्त अहमदाबाद में। ताजमहल कहाँ स्थित है? आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो ताजमहल है आगरा के अंदर और शालीमार बाग है मेरे दोस्त श्रीनगर में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता, भुवनेश्वर, रायपुर, रांची। पश्चिम बंगाल की कैपिटल आप सभी को बताना है, कैपिटल इंपॉर्टेंट डेज, करेंसी आपके एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल Kolkata option A is right होगा। ओडिशा की राजधानी है मेरे दोस्त भुवनेश्वर, छत्तीसगढ़ की राजधानी है रायपुर और झारखंड की राजधानी है मेरे दोस्त रांची।
पश्चिम बंगाल की राजधानी मेरे दोस्त कोलकाता है, मुख्यमंत्री है यहाँ की ममता बनर्जी, राज्यपाल है जगदीश धनखड़। पश्चिम बंगाल में मेरे दोस्त सुंदरवन डेल्टा है, जहां पर मैंग्रोव वनस्पति भी पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है बंगाल विभाजन कब हुआ था? 1905, 1909, 1907 या इनमें से कोई नहीं। बंगाल का विभाजन बिल्कुल 1905 लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में हुआ था। ध्यान रखना, सांप्रदायिक निर्वाचन पद्धति की शुरुआत 1909 के अंदर हुई थी और 1907 में कांग्रेस का विभाजन हुआ था गर्म हुए नरम दल के रूप में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, उकाई परियोजना किस राज्य में है? गुजरात, पंजाब, राजस्थान या केरल? उकाई परियोजना आप सभी को बताना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल गुजरात, ऑप्शन ए जो दोस्त बता रहे हैं गुजरात, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं, बहुत अच्छा। ध्यान रखना, रणजीत सागर परियोजना है मेरे दोस्त पंजाब के अंदर, यह आपको ध्यान रखना है। इडुक्की परियोजना है मेरे दोस्त केरल के अंदर और राणा प्रताप सागर परियोजना है मेरे दोस्त राजस्थान के अंदर। अब हम मेरे दोस्त आपको गुजरात के बारे में थोड़ा डिटेल से बताते हैं, आप ध्यान लगा के देखिए। गुजरात की राजधानी है मेरे दोस्त गांधीनगर, आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ के मुख्यमंत्री है विजय रूपाणी, राज्यपाल है आचार्य देवव्रत। गुजरात भारत की सबसे लंबी तटीय सीमा रेखा बनाने वाला राज्य, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में मौलिक अधिकार कितने हैं? छह, सात या ग्यारह? ये बताइए, वर्तमान में मौलिक अधिकार आप सभी को बताना है। बिल्कुल वर्तमान में ध्यान रखना भाई, छह मौलिक अधिकार है। मूल संविधान में सात थे, लेकिन मेरे दोस्त चौवालीस संविधान संशोधन 1978 के द्वारा संपत्ति के अधिकार को हटाकर आर्टिकल 300 क के अंदर कानूनी अधिकार के रूप में उसे रख दिया है। यह आपको ध्यान रखना है। मूल संविधान में सात थे, वर्तमान में छह है और मूल कर्तव्य है मेरे दोस्त ग्यारह। देखिए मेरे दोस्त, हम मौलिक अधिकारों के बारे में हम आपको थोड़ा डिटेल से बताते हैं। देखिए, मौलिक अधिकार भारत में संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया है, यह आपको मेरे दोस्त ध्यान रखना है, जिनका उल्लेख भाग तीन आर्टिकल बारह से पैंतीस तक है। मूल संविधान में मूल संविधान में मौलिक अधिकारों की संख्या सात थी, जबकि वर्तमान में मेरे दोस्त छह है, ये आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, प्रथम क्रिकेट विश्व कप आयोजित हुआ था उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ नौ। प्रथम क्रिकेट विश्व कप आप सभी को बताना है। बिल्कुल उन्नीस सौ पचहत्तर में हुआ था, बहुत अच्छा, उन्नीस सौ पचहत्तर बहुत अच्छा। दोस्तों ध्यान रखना, भारत वर्ल्ड कप जीता था उन्नीस सौ तिरासी के अंदर। अर्जुन अवार्ड की शुरुआत मेरे दोस्त उन्नीस सौ इकसठ में हुई थी और आईसीसी की स्थापना मेरे दोस्त उन्नीस सौ नौ को हुई थी। लेकिन इससे पहले जितने भी नौजवान जो सुन पा रहे हैं, एक बार आप सेशन को प्यार से दिल से मेरे दोस्त लाइक कर दीजिए ताकि हम और अच्छा आपको कंटेंट आपको पढ़ाएं। और संडे का मेरे दोस्त आपका बहुत ही अच्छा शानदार होगा टेस्ट, जिसके अंदर 50 क्वेश्चन जेके जीएस मैथ रीजनिंग के मिलेंगे। तो तैयारी करके मेरे दोस्त आपको आना है। कल शाम को मेरे दोस्त 9 बजे वाले क्लास शायद सैटरडे है इसलिए हो सकती है या नहीं हो सकती, आप एक बार चेक कर लेना। लेकिन संडे का आपका टेस्ट होगा बहुत ही शानदार होगा, इसलिए आप एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए ताकि हम आपको बेहतर से बेहतर कंटेंट प्रोवाइड कराएं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होता है, सानिया मिर्जा का संबंध किस खेल से है? एथलीट, टेनिस, बैडमिंटन या क्रिकेट? सानिया मिर्जा का संबंध आप सभी को बताना है। बिल्कुल टेनिस, ऑप्शन बी जो दोस्त बता रहे टेनिस, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं, बहुत अच्छा। मेरे दोस्त हिमा दास का संबंध है एथलीट से, ये आपको ध्यान रखना है। पीवी सिंधु का संबंध है मेरे दोस्त बैडमिंटन से, और स्मृति मंधाना का संबंध है मेरे दोस्त क्रिकेट से। अब मेरे दोस्त फाइनली आप बताइए, आप इन 15 में से कितने क्वेश्चंस का राइट आंसर देते हो? जहां तक कि मेरा विश्वास है आज सभी दोस्त 12 प्लस का ही राइट जवाब देंगे, क्योंकि क्वेश्चन उतने डिफिकल्ट भी नहीं थे, लेकिन आपके एग्जाम के लिए ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये मेरे दोस्त आपको ध्यान रखना है। तो मैं उम्मीद करता हूं आज का सेशन, आज की क्लास, आज के क्वेश्चन आप सभी दोस्तों को पसंद आए होंगे। पसंद आए तो प्लीज आप इसे लाइक कीजिए, अपने तमाम अजीत मित्रों के साथ शेयर कीजिए। जो दोस्त चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और तैयारी कीजिए अपने आर्मी एग्जाम की मजबूत स्ट्रॉन्ग। बाकी आप इसी जोश और जुनून के साथ पढ़ते रहिए। मिलते हैं आप सभी को वापस नेक्स्ट सेशन के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। खुश रहिए, मस्त रहिए।